जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे Gyan RBL YouTube channel पर। साथियों, आज हम देखेंगे उत्तर प्रदेश स्पेशल में दोस्तों घराने, और आपको यकीन दिला दोस्तों ऐसा आज तक आपने नहीं पढ़ा होगा। और यहाँ से दोस्तों आपके हर एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। घराना संबंधित दोस्तों क्वेश्चन आपके पिछली बार भी पुलिस में हर एक शिफ्ट में पूछे गए, तो ये टॉपिक आपके लिए बहुत ही खास होगा। और दोस्तों आपको बता दें ऐसा शायद ही आपने कभी पढ़ा होगा। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। उसके पहले मैं कुछ चीज़ आपको बता दूँ कि साथियों आप जो तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, सामान्य ज्ञान की, दोस्तों इसमें आपको बता दें ये सब ये वाले जो आपके ऊपर वाले इनका हमने ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन करवाए हैं जो प्रीवियस ईयर पेपर में पूछे गए हैं, ठीक। इसके अलावा दोस्तों जो भी बचता है आपका, चाहे वो भारतीय कृषि हो गया, वाणिज्य व्यापार हो गया, जनसंख्या हो गया, पर्यावरण हो गया, नगरीकरण हो गया, ठीक है, संसाधन हो गया, प्राकृतिक, उत्तर प्रदेश शिक्षा संस्कृति, दोस्तों ये महत्वपूर्ण साइबर क्राइम हो गया, दिवस हो गया, अनुसंधान हो गया, पुस्तक हो गई, ये सारी सारी जीएसटी दोस्तों सबको सारा सारा सब कुछ पढ़ा दे दोस्तों, ठीक है। तो आपको दोस्तों प्ले लिस्ट पे जाना होगा, वहाँ से मिल जाएगा, अभी बता भी दूंगा दोस्तों। और पूरी हिंदी पढ़ाई तो कहाँ से मिलेगा, तो साथियों आपको जाना होगा, ये प्ले लिस्ट आपको दिखेगा UP POLICE 2024 GK and GS, इस पर जाइए दोस्तों, सब कुछ आप संपूर्ण तरीके से बहुत ही अच्छे तरीके से इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। इसमें एक ही चीज़ें आपको लगी हुई मिल जाएंगी। इसमें दोस्तों हमने जो यूपी चीज़ें पढ़ाई वो भी इसमें मिल जाएगा, जो यूपी स्पेशल पढ़ाया है या फिर यूपी करंट पढ़ाया है और यूपी की योजनाएं करवाई हैं दोस्तों, और स्टैटिक जीके करवाया, इसके अलावा दोस्तों पुलिस प्रशासन करवाया है, और साथ ही आपको बता दें जैसे कि पुलिस अधिनियम पढ़ाया गया है, सीआरपीसी पढ़ाया है, आरटीआई एक्ट पढ़ाया है, वो सब चीज़ें दोस्तों इसमें लगी हुई मिल जाएंगी, जा करके पढ़ लीजिए। इसके अलावा दोस्तों आप उत्तर प्रदेश स्पेशल जा करके दोस्तों पढ़ सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों UP POLICE के लिए दोस्तों आप ये आपका पूरी चीज़ है दोस्तों, हिंदी हिंदी जिस टॉपिक में आपको प्रॉब्लम हो जा करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। और मैं चीज़ बता दूं दोस्तों कि देखिए आप सभी के लिए हमने एक PDF भी निकाला है मात्र पचास रुपये में पूरा स्टैटिक का दोस्तों, जो भी पोर्शन आपके पुलिस में है वो पूरा स्टैटिक है दोस्तों, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं दोस्तों, ठीक। ये इतना सारा दोस्तों सब कुछ सारा सारा चीज़ें आपको मिल जाएंगी, एक ही ई बुक हमने निकाला दोस्तों, इसमें आपके एक सौ पाँच पेजेस होंगे, ठीक है। उसमें दोस्तों आपको एक सौ पाँच पेज मिलेगा टोटल। कैसे मिलेगा दोस्तों ये ई बुक, तो आप Gyan RBL ऐप को डाउनलोड करिए दोस्तों, वहाँ से इसको परचेस कर सकते हैं दोस्तों, या फिर डायरेक्ट आप इस नंबर पर दोस्तों पचास रुपये पे करके हमें इसी नंबर व्हाट्सएप पर दोस्तों स्क्रीनशॉट भेज के हमसे ये प्राप्त कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप हमारा ऐप डाउनलोड करते हैं वहाँ से परचेस करना चाहते हो तो आप जाइएगा, तो ये देखिए आपको मिलेगा स्टैटिक जीके करके ना, ये आपको मिल जाएगा पचास रुपये में, ये ले सकते हैं। या फिर दोस्तों आपको जो हम पढ़ा रहे हैं तो ये आपका दोस्तों यूपी स्पेशल वाला टॉपिक है, तो ये आपका जो हम पढ़ा रहे हैं घराना दोस्तों, या फिर घराना या जनसंख्या जो भी पढ़ाया हमने वो दोस्तों यहाँ से मिलेगा, ठीक। ये उत्तर प्रदेश स्पेशल वाली ई बुक ले सकते हैं, इसमें आपको उत्तर प्रदेश संपूर्ण होगा और उसके अलावा दोस्तों उत्तर प्रदेश की करंट अफेयर भी होगी, तो ये ले सकते हो दोस्तों। उसके अलावा आपको बता दें कि सफलता टू पॉइंट जीरो बैच दोस्तों हमने चलाया है किसके लिए, Junior Assistant के लिए, ठीक है। सफलता टू पॉइंट जीरो बैच अगर ले सकते चाहें तो ले सकते हो दोस्तों, मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में। इसमें दो टीचर आपको खुद ही Junior Assistant सिलेक्टेड मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों।
जो आपके उत्तर प्रदेश के घराने हैं। तो चलिए देखते हैं।
तो आज के इस वीडियो में हम उत्तर प्रदेश के प्रमुख घरानों के बारे में देखने वाले हैं और आपको बता दें कि यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे भी गए हैं, ठीक है। तो चलिए, पहला घराना है कि आगरा घराना। क्या है? आगरा घराना। अगर मैं आगरा घराने की बात करूं तो आगरा घराने को कव्वाल बच्चा घराना भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? कव्वाल बच्चा घराना। याद रखिएगा, आपसे पूछेगा आगरा घराने का और नाम क्या है तो आप बताएंगे कव्वाल बच्चा घराना, ठीक है। चलिए चलिए तो आपको पता लगा होगा कि कव्वाल घराने, आगरा घराने को कव्वाल बच्चा घराना भी कहते हैं। अगला है कि आगरा मुगल काल में संगीत का सबसे बड़ा केंद्र था। आपको पता है कि आगरा में ही इनकी दोस्तों राजधानी बहुत ही तेजी से बढ़ी थी अब मुगल काल में, ठीक है। तो आगरा दोस्तों मुगल काल का संगीत का सबसे बड़ा केंद्र था उस समय। और आपको बता दें कि आगरा घराने की उत्पत्ति खुदा बख्श से मानी जाती है। किससे? खुदा बख्श से मानी जाती है दोस्तों। और आपको बता दें कि आगरा जो है, आगरा संगीत घराने के प्रवर्तक कौन है? तो श्याम रंग और सरस रंग नाम के आ, लोग थे, ठीक है। कौन थे? तो आगरा संगीत घराने के प्रवर्तक कौन होंगे? श्याम रंग व सरस रंग। और आपको बता दें इस घराने के जन्मदाता कौन थे? तो तानसेन के दामाद हाजी सुजान साहब को माना इसका जन्मदाता, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं सुप्रसिद्ध, देखिए ये याद रखेंगे आपको कि सुप्रसिद्ध उस्ताद फैयाज खां ने पूरे देश में इसकी ख्याति को फैला। दोस्तों सुप्रसिद्ध आपके उस्ताद फैयाज खां कहाँ के थे? तो आगरा घराने के। ये दोस्तों पूरे देश में इस घराने की ख्याति को इन्होंने फैलाया था। आपको बता दें कि जो उस्ताद फैयाज खां हैं उन्हें आधुनिक शास्त्रीय गायन का पितामह कहते हैं, या फिर दोस्तों आधुनिक शास्त्रीय गायन का पिता कहते हैं। किसको? उस्ताद फैयाज खां जी को। ये चीजें याद रखेंगे, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए, ठीक है। चलिए अगला है उस्ताद फैयाज खां को आफताबे मौसीकी यानी कि संगीत के सूर्य की उपाधि दी गई। आप समझ सकते हैं कि जो व्यक्ति संगीत के क्षेत्र में सूर्य के समान हो, ठीक है, जैसे आपने पढ़ा होगा सूर सूर तुलसी ससीना, यानी सूरदास जी हिंदी के साहित्य में दोस्तों सूर्य के समान थे। उसी प्रकार से संगीत के क्षेत्र में कौन? उस्ताद फैयाज खां दोस्तों क्या है? संगीत के सूर्य हैं, ठीक है। इनको संगीत के सूर्य की उपाधि दी गई और इन्हें आधुनिक शास्त्रीय गायन का पितामह भी कहते हैं। ये भी याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों के दोनों पॉइंट। चलिए आगे देखते हैं तो आगरे घराने के उस्ताद जो विलायत हुसैन खान हैं उन्होंने प्राण पिया उपनाम से बंदिशों की रचना की। दोस्तों ये आपके यूपी ट्रिपल एस सी मंडी परिषद 2019 से पूछा गया कि आगरा घराने के उस्ताद विलायत हुसैन खान ने किस नाम, किस उपनाम से दोस्तों बंदिशों की रचना की थी? तो प्राण पिया के नाम से। किसके? प्राण पिया के नाम से। और आपको बता दें जो विलायत हुसैन खां थे जिन्होंने प्राण पिया के नाम से बंदिशों की रचना की, वो दोस्तों प्रसिद्ध सितार वादक और गायक भी थे। क्या थे? प्रसिद्ध सितार वादक और गायक भी थे। उसके अलावा दोस्तों आपको बता दें इस घराने से प्रमुख कौन थे? तो दीपाली नाग हो गई, मदुरै रामास्वामी, जगन्नाथ बुबा और गुड़ीदास गोविंद स्वामी, ठीक है, गोविंद और स्वामी वल्लभदास, ठीक है। ये देखिए ये आपको ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, मगर आपको इसमें हुसैन खां और फैयाज खां को जरूर याद रखना, आगरा घराने से हुसैन खां और फैयाज खां को याद रखना, ठीक है। जिसमें और दोस्तों विलायत खां को याद रखेंगे, ठीक है। विलायत खां कौन है दोस्तों, याद रखेंगे विलायत खां भी प्रसिद्ध सितार वादक थे और गायक थे दोस्तों इसी के, ठीक है। तो याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे देखते हैं किराना घराना। देखिए किराना घराने की बात करें तो किराना दोस्तों पहले ये मुजफ्फरनगर पड़ता था, मगर आपको पता है कि मुजफ्फरनगर से दोस्तों शामली अलग कर दी गई, शामली काट दी गई थी, तो ये शामली वाले जिले में वर्तमान में है, ठीक है। तो याद रखेंगे किराना घराना कहाँ है, तो वर्तमान शामली में या फिर पूर्व मुजफ्फरनगर में। यह घराना ख्याल गायकी के लिए बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध था। दोस्तों यहां से क्वेश्चन आपके कई सारे पूछा जाते हैं। देखिए इसके संस्थापक कौन है, तो उस्ताद अब्दुल करीम खां व उस्ताद अब्दुल वाहिद खां, दो लोग थे दोस्तों, इन्होंने इसकी स्थापना की, किसकी, किराना घराने की, ठीक है। और आपको बता दूं इस घराने जो संबंधित लोग हैं दोस्तों, हंगूबाई, देखिए गंगूबाई हंगुल मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यूपी से पूछे गए थे कि किस घराने संबंधित है, किराना घराने से। भीमसेन जोशी दोस्तों किस घराने संबंधित हैं, किराना घराने से, ये UP POLICE में पूछा गया, याद रखेंगे दो बहुत इंपॉर्टेंट। इसके अलावा रोशन आरा बेगम और प्रभा अत्रे, मणिक वर्मा और सरस्वती राणे जी दोस्तों ये किससे संबंधित है, तो किराना घराने से। अगर मैं किराना घराने की बात करूं तो इसमें से क्या फेमस है, तो दोस्तों आपको याद रखना भीमसेन जोशी किराना घराने से हैं और गंगूबाई हंगुल दोस्तों किराना घराने से। ये दो चीजें तो आपको अपने दिमाग में बिठा के ही रखना, ठीक है। क्या बिठा के रखना कि गंगूबाई हंगुल कहाँ से है और भीमसेन जोशी कहाँ से है, तो किराना घराने से। उसके बाद बात करते हैं बनारस घराना, इंपॉर्टेंट है। देखिए बनारस घराने के, आ, किसके लिए फेमस, तो गायन और वादन दोनों के लिए दोस्तों फेमस था बनारस घराना। गाने और वादन दोस्तों जो बजाने वाली चीजें दोस्तों उस दोनों के लिए फेमस था। और देखिए काशी, देखिए बनारस काशी नाम था, ठीक है। काशी में संगीत को आश्रय काशी राज द्वारा दिया गया, जो काशी के दोस्तों राजा थे उन्होंने संगीत को आश्रय दिया, ठीक है। और आपको बता दें कि बनारसी ठुमरी और ख्याल गायन यहाँ की प्रसिद्धि थी दोस्तों। बनारसी ठुमरी और ख्याल गायन दोस्तों यहाँ की क्या थी, प्रसिद्धि थी, कहाँ की, बनारस घराने की। और मैं आपको बता दूं कि इसमें दोस्तों ठुमरी गायकों में रसूलन बाई, बड़ी मोती बाई और सिद्धेश्वरी देवी तथा गिरजा देवी, ये दोस्तों बहुत ही फेमस ठुमरी गायक थी। आपको बता दें कि दोस्तों इन्हें ठुमरी की रानी कहते थे, गिरिजा देवी को ठुमरी की रानी कहते थे। देखिए यूपी पीसीएस से पूछा गया था कि ठुमरी रानी को किस नाम से जानते हैं दोस्तों, सॉरी ठुमरी की रानी किसको जानते हैं इस नाम से, तो गिरिजा देवी जी को। मोस्ट इंपॉर्टेंट, देखिए क्या क्या पूछेगा कि ठुमरी की रानी किसे कहते हैं, गिरिजा देवी को। गिरिजा देवी किस घराने से थी, तो बनारस घराने से। और गिरिजा देवी का जन्म कहाँ हुआ, बनारस में दोस्तों, वाराणसी में दोस्तों। ये question R O A R O पूछा गया। और ठुमरी रानी, ठुमरी रानी किसे कहते हैं, यूपी पीसीएस में पूछा गया 2006 में, ठीक है। तो गिरिजा देवी आपकी यहां से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बनारस घराने से, ठीक है। अब देखिए ख्याल गायन में बनारस घराने से ही दोस्तों ख्याल गायन में बड़े पंडित है ना, पंडित बड़े रामदास और पंडित छोटे रामदास व पंडित महादेव प्रसाद मिश्र और राजन साजन मिश्र दोस्तों ख्याल गायन के लिए प्रसिद्ध थे। वही दोस्तों बात कर लें बनारस घराने सहनाई वादक में, तो सहनाई वादक के लिए उस्ताद बिस्मिल्लाह खान दोस्तों मोस्ट से भी मोस्ट इंपॉर्टेंट। उसके अलावा पंडित राम सहाय मिश्र दोस्तों, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान दोस्तों सहनाई का अगर कहीं नाम आता तो इनका नाम जरूर आएगा, ठीक है। उस्ताद बिस्मिल्लाह खान आपसे पूछ सकता है किस घराने से थे? बनारस। किसके लिए प्रसिद्ध थे? सहनाई वादक। सहनाई वादक अगर कहीं नाम पूछा जाएगा दोस्तों उस्ताद बिस्मिल्लाह खां जरूर होंगे, ठीक है, याद रखेंगे। और आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश शासन ने उत्तर प्रदेश शासन ने संगीत रत्न पुरस्कार दोस्तों उस्ताद बिस्मिल्लाह खां की स्मृति में प्रारंभ किया। याद रखेंगे कि इन्हीं के नाम से दोस्तों क्या उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के लिए ही दोस्तों क्या दिया जाता है, उत्तर प्रदेश शासन द्वारा दोस्तों संगीत रत्न पुरस्कार दिया था, ठीक है। और ये यूपी पीसीएस 2007 में पूछा जा चुका है, ठीक है। और आपको बता दें कि पंडित राम सहाय मिश्र ने बनारसी बाज की भी खोज की थी। बनारसी बाज दोस्तों एक कला है, उसकी खोज पंडित राम सहाय मिश्र ने की थी। वहीं दोस्तों तबला वादक की बात कर लें तो तबला वादक में दोस्तों को बता दें पंडित कंठे महाराज और पंडित अनोखे लाल, राम सहाय, जानकी सहाय और किशन महाराज। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट देखिए किशन महाराज पूछे गए थे मंडी परिषद में, किशन महाराज पूछे गए थे किससे संबंधित? तो तबला से दोस्तों, मंडी परिषद मोस्ट इंपॉर्टेंट। शारदा सहाय और भैरव प्रसाद, वाचा मिश्रा, समता प्रसाद उर्फ गुदई महाराज दोस्तों और रामजी मिश्र, जिसमें दोस्तों आपको किशन महाराज आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखेंगे, तबला से संबंधित हैं, ठीक है। चलिए अगला है पखावा से दोस्तों, पखावज की बात करें कुदऊ सिंह, पंडित सखाराम और अयोध्या प्रसाद जी पखावज से संबंधित है। और सारंगी वादक की बात कर लें तो सारंगी वादक में रामबख्श, गणेश जी, हनुमान मिश्र, गोपाल जी और बंसी महाराज और शंभुनाथ जी और बिरई जी ना। देखिए सब में दोस्तों प्रभु के नाम आ रहे हैं सारंगी में, ठीक। और संतूर दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट यूपीएसआई में पूछा गया कि पंडित शिव कुमार शर्मा किससे संबंधित संतूर। अगर संतूर का सबसे बड़ा कोई दोस्तों वादक है तो कौन है? वो शिव कुमार वर्मा, ठीक, शिव कुमार शर्मा जी मोस्ट इंपॉर्टेंट। संतूर का नाम ही दोस्तों शिव कुमार शर्मा रख सकते हैं, ठीक है। देखिए अब क्या क्या याद रखना दोस्तों, संतूर वादक में शिव कुमार शर्मा जी का नाम और तबला में दोस्तों किशन महाराज का, और अगर बात कर ले सहनाई में दोस्तों तो बिस्मिल्लाह खां का, ठीक है। और ठुमरी में दोस्तों गिरजा देवी जी का। ये चार पांच चीजें दोस्तों आपको अपने दिमाग में बिठा लेना है, ठीक है। चलिए अब एक चीज और बता दूं कि तबले के दोस्तों वाराणसी सूत घराने का सूत्रपात किसने किया था? तो पंडित राम सहाय ने किया। देखिए तबले के वाराणसी घराने का सूत्रपात किसने किया? पंडित राम सहाय ने किया। और 2020 का पद्म विभूषण पाने वाले छन्नू लाल दोस्तों याद रखिएगा 2020 में पद्म विभूषण किसको मिला? छन्नू लाल को दोस्तों, वो भी बनारस घराने से ही संबंधित थे, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके अलावा छोटी मैना, बड़ी मैना, रसूलन बाई, सरस्वती देवी, विद्याधर देवी, केसरी मोतर, मोती केसर आदि दोस्तों ठुमरी टप्पा की गायकें थी। और ठुमरी का पृथ्वी अंग दोस्तों शैली भी बनारस घराने से ही संबंधित है, ठीक है। ये चीजें भी आपको याद कर लेना है। चलिए अब बात करते हैं लखनऊ घराने की, ठीक है। चौथा घराना क्या है? लखनऊ घराने। इसकी नींव किसने डाली? बादशाह खान ने। दोस्तों ये क्वेश्चन आपके UP POLICE से पूछा गया था कि लखनऊ घराने की नींव किसने डाली? बादशाह खान ने, ठीक है। इसे पूरब घराना भी कहते हैं।
ठीक है। और देखिए मोदू खां और बक्सूर खां ने तबले के लखनऊ घराने का सूत्रपात किया दोस्तों। किसने? मोदू खां और बक्सूर खां ने तबले के लखनऊ घराने का सूत्रपात किया। वहीं दोस्तों आपको बता दें जो मोदू खां के शिष्य कौन है? पंडित राम सहाय, ठीक है। कौन? देखिए मोदू खां के शिष्य कौन है? पंडित राम सहाय जी ने बनारस बाज घराने का प्रवर्तक किया, ठीक है, बनारस बाज घराने का प्रवर्तक किया। और आपको बता दें कि यह घराना नृत्य शैली कथक के लिए दोस्तों फेमस था, ठीक है, कथक और गायकी से संबंधित था दोस्तों। कथक आपको पता है एकमात्र शास्त्रीय नृत्य कहाँ का? उत्तर प्रदेश का, ठीक है। अब देखिए नवाब वाजिद अली शाह के दरबार में इसका उदय हुआ। किसका? कत्थक का दोस्तों उदय किससे हुआ, कहां से हुआ? नवाब वाजिद अली शाह के दरबार में दोस्तों आपको बता दें इन्होंने संरक्षण बहुत दिया। और आपको बता दें संगीत की दृष्टि से लखनऊ घराने को स्वर्णकाल, लखनऊ घराने का स्वर्णकाल दोस्तों वाजिद अली शाह के काल को कहते हैं दोस्तों। वाजिद अली शाह ने बहुत बड़ा योगदान दिया था इसके लिए, ठीक है। और वाजिद अली शाह के काल में ठुमरी काफी प्रसिद्ध था दोस्तों, ठुमरी बहुत ज्यादा फेमस था वाजिद अली शाह के काल में। वहीं बात कर ले वाजिद अली शाह के दरबारी कौन से, तो दोस्तों बिंदादीन जो कि कथक के बहुत फेमस थे, और कुदऊ सिंह दोस्तों ये पखावज के प्रसिद्ध थे, ठीक है। और वही बात कर लें कि वाजिद अली शाह खुद दोस्तों ठुमरी की बंदिश से दोस्तों अख्तर पिया के नाम से लिखते थे, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, ठीक है। वाजिद अली शाह खुद दोस्तों ठुमरी की बंदिश से अख्तर पिया के नाम से लिखते थे। और आपको बता दें कि वाजिद अली शाह रहस्य नृत्य का आयोजन करते थे और खुद दोस्तों श्री कृष्ण की भूमिका भी निभाते थे, खुद श्री कृष्ण बनते थे। कौन? नवाब वाजिद अली शाह। वही बात कर ले बिंदादीन, तो बिंदादीन दोस्तों सनद पिया के नाम से ठुमरी की बंदिश से तैयार करते थे। देखिए वाजिद अली शाह किसके नाम से? तो वाजिद अली शाह दोस्तों अख्तर पिया के नाम से, और बिंदादीन जो तो, सॉरी जो बिंदादीन है वो सनद पिया के नाम से, ठीक है, बंदिशें तैयार करते थे। और आपको बता दें कि कथक नृत्य में ठुमरी गायन का समावेश किसने किया? तो बिंदादीन ने किया। किसने? कथक नृत्य में ठुमरी गायन का प्रवेश किसने किया, समावेश किसने किया? बिंदादीन ने। और आपको बता दें अगर यहाँ की बात करते हैं तो सूरज खां, चांद खां, छज्जू खां, दुल्ले खां और नवाब कासिम, गुलाम हुसैन, ये क्या है? ख्याल गायक थे। वही बात कर लें चंद्राबाई, है ना, जसोबाई, जससुखबाई, धन्नोबाई और रहीमन बाई, इस ये दोस्तों ख्याल गायिकाएं थी। उसके अलावा मैं बात कर लूं आपसे कि कुदऊ सिंह और पंडित सखाराम और पंडित अयोध्या दोस्तों ये पखावजी थे, पखावज वादक थे। और रजा खां, गुलाम मोहम्मद, रहीम सेन, इलियास खां दोस्तों ये सितार वादक। देखिए आपसे पूछेगा इलियास खां आ, किसके लिए प्रसिद्ध है? तो सितार वादक के लिए, ठीक है। और दोस्तों मोदू खां, बक्सूर खां, मुन्ने खां और वाजिद हुसैन और हीरेंद्र गांगुली दोस्तों ये तबला वादक थे, ये याद रख लेंगे। और गजल की दोस्तों सबसे प्रसिद्ध कौन थी? बेगम अख्तर। आपको बता दें गजल की दोस्तों बेगम अख्तर लखनऊ घराने से ही संबंधित थी, ठीक। मोस्ट इंपॉर्टेंट गजल के लिए दोस्तों बेगम अख्तर बहुत फेमस हैं। और लखनऊ ख्याल गायकी पितामह कौन है? खुर्शीद अली खां हैं। और इसके लिए दोस्तों लखनऊ के प्रसिद्ध लोग कौन कौन से हैं? तो बिरजू महाराज, अच्छन महाराज, शंभू महाराज, बिंदादीन महाराज और जयकिशन महाराज दोस्तों ये प्रसिद्ध है लखनऊ घराने के लिए। वही बात कर लें पंडित सखाराम और अयोध्या प्रसाद किसके लिए फेमस है? पखावज के लिए। सखावत हुसैन खां और सादिक अली दोस्तों सरोद के लिए, ध्रुव तारा जोशी दोस्तों सितार के लिए, और जी एन गोस्वामी वायलिन के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों, इनको भी याद रखेंगे। उसके बाद बात करते हैं सहारनपुर घराना। क्या साथियों, सहारनपुर घराना के बारे में, तो इसके प्रवर्तक कौन है? तो खलीफा मोहम्मद जमा सूफी संत। कौन? खलीफा मोहम्मद जमा सूफी संत। और आपको बता दें यह घराना आलाप, दोस्तों आलाप क्या होता है? कान पे दोस्तों उंगली लगा, हाथ लगा के आपको पता है आलाप करते हैं ना, आलाप, होरी, ध्रुपद गायन आदि के लिए प्रसिद्ध था। कौन सा? सहारनपुर। और सहारनपुर के बहराम खां को पंडित की उपाधि दी गई दोस्तों। सहारनपुर के जो बहराम खां थे उनको पंडित की उपाधि दी गई। आपको पता है सहारनपुर के बारे में हमने पढ़ाया था कि ये सबसे उत्तरी जिला है उत्तर प्रदेश का, और ये तीन राज्यों को स्पर्श करने वाला एकमात्र जिला है दोस्तों। देखिए चार राज्य को तो आपका सोनभद्र करता, तीन राज्य को करने वाला एकमात्र जिला है, ठीक है। किसको किसको? तो उत्तराखंड, ठीक है, हिमाचल प्रदेश और दोस्तों हरियाणा, ठीक है। तो याद ये भी रखेंगे थोड़ा सा। चलिए आगे रामपुर घराना की बात कर लें तो रामपुर रियासत के नवाब दोस्तों हामिद अली स्वयं संगीत प्रेमी थे। यह तात्कालीन मूर्धन्य संगीतक उस्ताद वजीर खां के शिष्य भी थे, ठीक है, याद रखेंगे। और रामपुर घराने के संस्थापक कौन थे? नेमत खां। नेमत खां सगा रंग थे। इन्हों देखिए इनके देखिए समझिएगा, रामपुर घराने संस्थापक कौन थे? नेमत खां सगा रंग थे, ठीक है। और इसने अमीर खुसरो द्वारा की गई, देखिए अमीर खुसरो द्वारा शुरू की गई ख्याल गायकी को बुलंदियों पर पहुंचाया था। और इसके दोस्तों इस घराने के प्रमुख कौन थे? तो उस्ताद मोहम्मद हुसैन, उस्ताद अलाउद्दीन खां, मुश्ताक हुसैन खां और उस्ताद सादिक अली खां। चलिए आगे देखते हैं फतेहपुर सीकरी घराना, ठीक है। फतेहपुर सीकरी आपको पता आगरा में ही पड़ता है। देखिए यह मुगलकालीन घराना है जो कि ध्रुपद और ख्याल गायकी के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। फतेहपुर सीकरी मुगलकालीन घराना है जो कि ध्रुपद और ख्याल गायकी के लिए प्रसिद्ध है। इसकी शुरुआत किसने की? तो जैनू खां और जोरावर खां नाम के दो भाइयों ने जहांगीर काल के, देखिए जहांगीर थे इस समय शासन शासक दोस्तों, उनके समय जैनू खां और जोरावर खां नाम के दो भाइयों ने की थी। और आपको बता दें घसीटा खां दोस्तों इस घराने के प्रसिद्ध कलाकार भी थे, ठीक है। अगला है खुर्जा। खुर्जा कहां पड़ता है? अलीगढ़ में। खुर्जा घराना दोस्तों अलीगढ़ में, ठीक है। देखिए इस घराने का आरंभ नत्थे खां के पुत्र जोधे खां से माना जाता, जो कि दिल्ली दरबार में दरबार से खुर्जा आकर बस गए। देखिए दिल्ली में इन्होंने सीखा था और खुर्जा आके बस गए और वहां इन्होंने सुखाना शुरू कर दिया। और गफूर खां दोस्तों इस घराने के श्रेष्ठ सितार वादक थे, ठीक है, ये चीज याद रखेंगे। चलिए अगला है इटावा घराना। देखिए इटावा घराने को हम गौरीपुर घराने के नाम जानते हैं। जिस प्रकार से दोस्तों पूरब घराने के नाम से दोस्तों हम किसको जानते हैं? लखनऊ को। उसी प्रकार से इटावा घराने को हम गौरीपुर घराने के नाम से भी जानते हैं। और यह घराना सितार वादन के लिए प्रसिद्ध है। आपसे पूछेगा गौरीपुर घराना किस वादन के लिए प्रसिद्ध है? तो सितार वादन के लिए दोस्तों प्रसिद्ध है, याद रख लेंगे, ठीक है।
चलिए आगे देखते हैं। देखिए सितार वादक इनायत खां का संबंध इटावा घराने से है, ठीक है। चलिए उसके अलावा सूरज, सुरजन खां, बिलायत खां और ध्रुव तारा जोशी और दोस्तों तुराब खां ये प्रमुख है, ठीक है। अगला है भिंडी बाजार घराना। भिंडी बाजार घराना की बात कर लेते हैं। देखिए मुरादाबाद के छज्जू खां, नजीर खां व खादिम हुसैन खां ने बम्बई में भिंडी बाजार में इस घराने की गायकी की परंपरा की शुरुआत की। और आपको बता दें कि लता मंगेशकर इसी घराने से थी, भिंडी बाजार घराने से, ठीक है। लता मंगेशकर ने इसी घराने के अमान अली से संगीत की शिक्षा भी ली थी। तो ये चीज समझ गए। चलिए अब कुछ महत्वपूर्ण तथ्य आपको बता दें जो कि एग्जाम में पूछे गए और हो सकता है पूछे जाने की संभावनाएं भी हों। जैसे पहला है कि अयोध्या के खुशी खुशी महाराज, ठीक है, अयोध्या के खुशी महाराज ने शास्त्रीय संगीत में टप्पा शैली का विकास किया। दोस्तों उत्तर प्रदेश पुलिस में क्वेश्चन पूछा गया था कि किसने दोस्तों शास्त्रीय संगीत में टप्पा शैली का विकास किया, तो दोस्तों किसने किया? खुशी महाराज ने। अगला है जौनपुर के सुल्तान हुसैन शाह सरकी ने कव्वाली के धुन पे बड़ा ख्याल का विकास किया, ये उत्तर प्रदेश पुलिस में पूछा गया है, ठीक है। चलिए अगला है केसरबाई जानकी बाई उर्फ छप्पन छुरी। देखिए जानकी बाई को छप्पन छुरी के नाम जानते हैं। केसरबाई, जानकी बाई, कृष्णा देवी और मुनीर खातून आदि प्रयागराज की प्रसिद्ध गायिकाएं हैं। और ठाकुर जयदेव सिंह को संगीत शास्त्र का पितामह कहते हैं, ठीक है, पितामह कहते हैं। और आपको बता दें अंतरराष्ट्रीय सितार वादक, समझिएगा, अंतरराष्ट्रीय सितार वादक पंडित रविशंकर रामपुर घराने से ही है। दोस्तों याद रखेंगे ये इंपॉर्टेंट है। अंतरराष्ट्रीय सितार वादक पंडित रविशंकर रामपुर घराने से हैं। आपसे पूछेगा कि रविशंकर का संबंध किससे? सितार वादक से, जो कि उस्ताद अलाउद्दीन खां के शिष्य थे। इन्होंने देखिए इनको दोस्तों रविशंकर जी को क्या क्या मिला है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट भारत रत्न मिला है, जो कि भारत का सबसे बड़ा पुरस्कार है। पद्म भूषण, पद्म विभूषण और उन्नीस सौ अड़सठ में ग्रेमी अवार्ड पाने वाले पहले भारतीय बने। दोस्तों ग्रेमी अवार्ड संगीत के क्षेत्र में दिए जाने वाला सबसे बड़ा अवार्ड होता है ग्रेमी अवार्ड। दोस्तों ये इनको मिल चुका है, ठीक है। चलिए, और ऐसा पहले व्यक्ति बने थे भारत के, ठीक है। चलिए अगला है कि अंतरराष्ट्रीय ख्याति प्राप्त शहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्लाह खां को भारत रत्न भी दिया गया है। बिस्मिल्लाह खां अगर कहीं शहनाई की बात आती है बिस्मिल्लाह खां को याद रखेंगे। अगला है अंतरराष्ट्रीय ख्याति प्राप्त बांसुरी वादक हरिप्रसाद चौरसिया को पद्म विभूषण, पद्म भूषण आदि से सम्मानित किया गया। अगर दोस्तों बांसुरी की बात आएगी तो आप किसको याद रखेंगे? हरिप्रसाद चौरसिया जी को, ठीक है। हरि यानी कृष्ण जी बांसुरी बजाते थे, हरिप्रसाद चौरसिया जी बांसुरी बजाते।